रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स की पांचवी फिल्म एक नवंबर यानी कि बीते ही दिन रिलीज हो चुकी है सिनेमाघरों में और ऐसे में फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे फिल्म को लेकर। भाई, जैसे ही Singham Again का ट्रेलर रिलीज हुआ, वैसे ही फैंस की एक्साइटमेंट भी आसमान छू रही थी। सब इंतजार कर रहे थे एक नवंबर का। वहीं एक नवंबर को जहां फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई, लेकिन रिलीज के दौरान ही यहां पर कुछ गड़बड़ फिल्म के साथ देखने के लिए मिली। वेल, जहां कहानी एक तरफ शुरू होती है सिंघम परिवार से, यहाँ पर अवनी को और सिंघम को देखा गया उनके बेटे के साथ। तो इसी के साथ फिल्म देखते ही समझ आता है कि फिल्म रामायण के कॉन्सेप्ट से शुरुआत हुई है, रामायण से वो इंस्पायर है। यहाँ पर दिखाया गया सिंघम के किरदार को पूरी तरह से एक भगवान। जहां कहानी इसी तरह से शुरू होती है तो वहीं इस कहानी को देखकर भी ये समझ आ जाता है कि अब कहानी में आगे क्या होने वाला है। वहीं एक विलन होता है, एक हीरो होता है, लेकिन इस बार इस हीरो के साथ बाकी सारे बहुत सारे हीरो यहाँ देखने के लिए मिले। यानी जहां ट्रेलर में हमने देखा कि इस फिल्म में काफी सारे स्टार्स का कैमियो देखने के लिए मिलने वाला है, तो कैमियो तो यहाँ जरूर हुआ, लेकिन सभी स्टार्स का कैमियो जरा फीका नजर आया। वहीं एक तरफ जहां सूर्यवंशी यानी कि अक्षय कुमार नजर आए, दूसरी तरफ टाइगर नजर आए, टाइगर श्रॉफ, वहीं दीपिका पादुकोण नजर आई हैं। लेकिन यहाँ पर दीपिका पादुकोण के कैरेक्टर के साथ क्या किया है मेकर्स ने, ये फैंस को जरा समझ नहीं आया। वहीं कहानी की शुरुआत, फिल्म की शुरुआत होती है कि सिंघम की पोस्टिंग जो है वो कश्मीर में होती है। यहाँ कश्मीर में जो है धमाके होते हैं, अटैक होते हैं और ऐसे में सिंघम एक विलन को पकड़ते हैं। ये विलन का किरदार किसी और ने नहीं बल्कि जैकी श्रॉफ ने किया है। अब जैकी श्रॉफ जब मिलते हैं सिंघम से, वो कहते हैं कि इस कहानी का असली विलन मैं नहीं हूँ, बल्कि इस कहानी का असली विलन तो कोई और ही है। अब जिस विलन के बारे में वो बात कर रहे हैं वो विलन है अर्जुन कपूर। वेल, अर्जुन कपूर का जब फर्स्ट पोस्टर रिलीज हुआ था, पहला पोस्टर जब सामने आया एक विलन के रूप में, तो फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे कि रोहित शेट्टी ने ये कौन सा एक्सपेरिमेंट किया है अर्जुन कपूर के साथ। तो ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि जो एक्सपेरिमेंट रोहित शेट्टी ने किया वो बिल्कुल सही साबित हुआ। फैंस ने सिंघम के अलावा जो दूसरे किरदार को पसंद किया वो अर्जुन कपूर का ही किरदार रहा। जी हाँ, आज तक अर्जुन कपूर को जहां फैंस ने हीरो के रूप में पसंद नहीं किया, लेकिन यहाँ पर विलेन के रूप में खूब पसंद किया है। वहीं बता दें कि यहाँ पर कहानी में देखने के लिए मिला कि विलन जो है यानी अर्जुन कपूर का जो कैरेक्टर है, जो खूंखार कैरेक्टर दिखाया गया है, वो किडनैप कर लेता है अवनी सिंघम को। और ऐसे में ये कहानी इसी के इर्द गिर्द घूमती है कि अवनी को जब किडनैप कर लिया गया है तो पहुंचता है सिंघम यहाँ पर श्रीलंका में अपनी बीवी यानी कि अवनी को बचाने के लिए। वेल, कहानी तो दिलचस्प तब होती है जब यहाँ पर स्टार्स का कैमियो देखने के लिए मिलता है। भाई फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि ट्रेलर में यहाँ एक तरह से पूरी कहानी ही देखने को मिल चुकी थी कि किस तरह से कहानी में क्या होगा, कौन अवनी को किडनैप करेगा, कैसे उसे बचाया जाएगा और कौन-कौन आकर सिंघम की मदद करेगा। और यहाँ सिंघम की मदद करने के लिए जो स्टार्स का कैमियो रोल दिखाया गया वो रहे अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ, रणवीर सिंह, दीपिका पादुकोण और इसी के साथ सबसे ज्यादा जो हाइप बन रही थी वो थी सलमान खान की।
लेकिन फैंस निराश हुए हैं सलमान खान से। दरअसल जहां ये दिखाया गया था कि सलमान खान इस फिल्म में कैमियो करने वाले हैं, फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। सलमान के फैंस थिएटर्स में पहुंचे उन्हें देखने के लिए, लेकिन Singham Again देखकर फैंस के हाथ सिर्फ निराशा ही लगी, क्योंकि सलमान खान को मुश्किल से 10 सेकंड का स्क्रीन टाइम दिया गया। अब ये देखकर तो फैंस निराश हुए, क्योंकि जब से ट्रेलर रिलीज हुआ था तब से यही कहा जा रहा था कि सलमान खान Singham Again में नजर आने वाले हैं। यहाँ पर फैंस काफ़ी एक्साइटेड थे सलमान को देखने के लिए, लेकिन उनको निराशा हाथ लगी फिल्म के रिलीज होने के बाद, क्योंकि यहाँ पर उन्हें नजर नहीं आए उनके फेवरेट सलमान खान। वहीं अब कहानी के विलन की अगर बात की तो अर्जुन कपूर ने अपने किरदार के साथ पूरी तरह से न्याय किया है। भाई उनका चाकू उनके खूंखार अंदाज की तरह ही काफ़ी वायरल हुआ। जब जैसे ही वो नजर आए, जैसे ही स्क्रीन पर एक विलन के रूप में अर्जुन कपूर को फैंस ने देखा तो फैंस बहुत एक्साइटेड हुए। उनके किरदार ने उनका जब फर्स्ट अपीयरेंस स्क्रीन पे रहा तो कहना गलत नहीं होगा कि उनको देखकर रोंगटे खड़े हो गए। भाई उनका ये खूंखार अंदाज आया फैंस को बहुत ही ज़्यादा पसंद, लेकिन अब फैंस यहाँ पर थोड़े से निराश भी हुए, क्योंकि जब तक अर्जुन कपूर का जो किरदार है, जब तक उनका कोई डायलॉग नहीं था, वो सिर्फ खूंखार नजर आ रहे थे, तब तक फैंस उन्हें पसंद कर रहे थे। लेकिन जैसे ही उनके किरदार में डायलॉग्स डाले गए, फैंस ने उनको नकार दिया और फैंस को थोड़ी सी यहाँ पर कमी लगी अर्जुन कपूर के डायलॉग्स के साथ। वहीं अर्जुन कपूर का जो किरदार दिखाया गया है, वाकई ट्रेलर देखकर ही समझ आ गया था कि ये बहुत खूंखार, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त विलन होने वाला है। ऐसा ही कुछ यहाँ पर देखने के लिए भी मिला कि वो कैसे अवनी को किडनैप करके ले जाता है। यहाँ पर एक सीन होता है कि कैसे उसने अवनी सिंघम को गोद में उठाया है और अपनी पूरी गैंग के साथ वो उससे किडनैप करके लेकर जा रहा है। और यहाँ पर अर्जुन कपूर का एक डायलॉग भी है कि तेरी इस रामायण का असली रावण तो मैं ही हूँ। भाई फैंस ने यहाँ पर पसंद किया है उनको इस किरदार में। तो वहीं सिंघम जो है वो अपनी पत्नी को बचाने के लिए जा रही हैं। खूब एक्शन, खूब तोड़फोड़ यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। सभी स्टार्स ने खूब तोड़फोड़ यहाँ पर मचाई है। अब रोहित शेट्टी की फिल्म में तोड़फोड़ ना हो, ऐसा तो भला कैसे ही हो सकता है। रोहित शेट्टी की फिल्मों में हमेशा ही गाड़ियों की तोड़फोड़, खूब सारी गन्स, गोलियां, धमाका, एक्शन, ये सब देखने के लिए मिलता ही है और इस मूवी में भी भरपूर एक्शन देखने के लिए मिलने वाला है। लेकिन जहां बात की जाए Singham Again की कहानी की, तो फैंस यहां पर थोड़े से निराश नजर आए, क्योंकि फैंस ने यहाँ पर तुलना की Singham Again की बाकी दो फिल्मों से, जहां पर यह कहा जा रहा है कि बाकी दो फिल्मों की कहानी और इस कहानी में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। मतलब अगर हम यहाँ पर कुछ सोचें कि कहानी में कुछ ऐसा होना चाहिए या ऐसा होगा तो वो तुरंत बाद ही हो जा रहा है, या कि नहीं कोई भी अज्यूम कर सकता है कि आगे कहानी में क्या होगा। कहानी में कुछ भी सरप्राइजिंग नज़र नहीं आया है, क्योंकि ट्रेलर में ही मेकर्स ने यहाँ सब कुछ रिवील कर दिया था कि कौन-कौन से स्टार्स यहाँ पर होने वाले हैं, कहानी में क्या होने वाला है, कहानी किस तरह से वर्क करेगी, सिंघम अभी कहाँ होंगे, कौन विलन है और कहानी किस तरह से बिल्डअप हो रही है, ये सब कुछ पहले ही ट्रेलर में ही रिवील कर दिया गया। तो देखने के लिए मूवी में कुछ नहीं बचा, बचा तो सिर्फ, सिर्फ यही कि क्या एक्शन है, कौन कहाँ से आ रहा है, कौन कहाँ से कैसे जा रहा है।
अब लेकिन कहना ये गलत भी नहीं होगा कि Singham Again ने अपनी रिलीज के साथ ही सिनेमा घरों में तोड़फोड़ मचा दी। फैंस ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया इस किरदार को। सिंघम के अलावा फिल्म में जो दूसरा किरदार पसंद किया गया वो अर्जुन कपूर का रहा, इस बात में कोई दो राय नहीं है। फैंस ने अर्जुन कपूर को इतना हीरो के रूप में आज तक पसंद नहीं किया, लेकिन यहाँ पर विलन के रूप में तो उन्हें खूब ज़्यादा प्यार मिल रहा है। वहीं दिवाली के इस मौके पर जहां छुट्टियां थी तो फैंस इस मूवी को देख रहे थे, क्योंकि एक फैमिली मूवी थी। फैंस सिनेमाघरों में गए, मूवी को पसंद भी किया गया, लेकिन वही फैंस की थोड़ी सी निराशा, थोड़ी सी कंप्लेंट यही रही कि कुछ ज़्यादा सरप्राइजिंग इस मूवी में नहीं है। वहीं किसी भी कैमियो के साथ उन्हें मज़ा नहीं आया, यानी किसी भी कैमियो को देखकर ये समझ नहीं आया कहाँ चिल्लाना है, कहाँ सीटी बजानी है, कहाँ पर खुशी दिखानी है, क्योंकि सारी एक्साइटमेंट तो जा चुकी थी ट्रेलर के साथ ही। लेकिन फिर भी ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि Singham Again फिर से करने वाली है करोड़ों का कारोबार। जिस तरह से 2011 में आई सिंघम को फैंस ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था, फिर सिंघम रिटर्न्स को भी फैंस ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, तो इस Singham Again को भी फैंस बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, ये कहना बिल्कुल गलत नहीं है। लेकिन आपका क्या कहना है कि क्या Singham Again बाकी दो फिल्मों की तरह इतने ही करोड़ का कारोबार कर पाएगी? क्या वो 100 करोड़ के क्लब में पहुंच पाएगी, उससे भी ज़्यादा कारोबार करेगी? आप ये हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताएं। और साथ ही साथ आप हमें ये भी बताएं कि मूवी में सभी स्टार्स का कैमियो आपको कैसा लगा? क्या आपको लग रहा है कि कैमियो के साथ फिल्म में पूरी तरह से न्याय हुआ है? क्योंकि रोहित शेट्टी ने पूरी कोशिश की है कि सभी स्टार्स को स्क्रीन टाइम दिया जाए। जी हाँ, यहाँ पर रोहित शेट्टी ने पूरी कोशिश की है कि सभी स्टार्स को पूरी तरह से स्क्रीन टाइम दिया जाए। हालांकि फर्स्ट हाफ को दर्शकों ने थोड़ा सा बोरिंग बताया कि फिल्म का फर्स्ट हाफ थोड़ा सा बोरिंग है, तो सेकंड हाफ में जो है कहानी को पूरी तरह से भगा दिया गया है। जल्दबाजी में फिल्म को जल्दी खत्म करने के चक्कर में यहाँ फिल्म को थोड़ा सा गुड़गोबर भी कर दिया गया है। लेकिन आपका क्या कहना है, आपको ये फिल्म कैसी लगी कि जितना भी कैमियो रहा, जितने भी स्टार्स नजर आए, कि आपको लग रहा है कि वो वर्थ है? आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और इसी के साथ लेटेस्ट मूवी रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।